नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI classes में। दोस्तों, Uttarakhand GK previous year MCQ series का आज हम यहाँ पे ला रखे हैं उन्नीसवां पार्ट। अठारह पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप जाके उन सभी वीडियोस को भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पाँच सौ इकतालीस है, मदमहेश्वर निम्न में से एक है। तो मदमहेश्वर निम्न में से एक क्या है? ये पंच केदार में से एक है। तो इसलिए 541 का सही आंसर है option B Panch Kedar. Question number 542 है, हिमालय परिचय गढ़वाल के लेखक कौन है? तो हिमालय परिचय परिचय गढ़वाल के लेखक है यहाँ पे राहुल सांकृत्यायन। यहाँ पे 542 का सही आंसर है ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 543 है, कटारमल मंदिर में मुख्य रूप से किसकी पूजा होती है? तो कटारमल मंदिर में मुख्य रूप से पूजा होती है सूर्य भगवान की। 543 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 544 है, उत्तराखंड में प्रयुक्त बोली समूह का चयन कीजिए। तो ऑप्शन ए है यहाँ पे कुमाऊनी, भोजपुरी, कुमाऊनी और भोजपुरी, कुमाऊनी और गढ़वाली तो उत्तराखंड की बोली है लेकिन भोजपुरी नहीं है। बी है गढ़वाली, कुमाऊनी और अवधी नहीं है। सी है यहाँ पे कुमाऊनी, गढ़वाली और जौनसारी, ये तीनों जो बोलियां हैं ये अपने उत्तराखंड में बोली जाती है। तो 544 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 545 की ओर बढ़ते हैं, चंद राजाओं का राज्य चिन्ह क्या था? तो 545 का सही आंसर है ऑप्शन बी, इनका राज्य चिन्ह था गाया। 545 का गाय है यहाँ पे करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 546 है, उत्तराखंड राज्य में राजस्व का सबसे बड़ा कर स्रोत क्या है? तो 546 का सही आंसर है ऑप्शन बी वाणिज्य कर। क्वेश्चन नंबर 547 है, नैनीताल की खोज किस ब्रिटिश यात्री ने की थी? तो नैनीताल की खोज की थी पी बैरन ने। 547 का सही आंसर है ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 548 है, भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? तो भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय है पंतनगर में। जीबी पंत विश्वविद्यालय पंतनगर में स्थित है भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय। तो 548 का सही आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न तिथियों में किस तिथि को उत्तराखंड में हिमालय दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन ए है 9 सितंबर, बी है 5 सितंबर, सी है 15 सितंबर और डी है यहाँ पे 5 अक्टूबर। तो यहाँ पे उत्तराखंड में हिमालय दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 9 सितंबर को। 549 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
और फाइव फिफ्टी है यहाँ पे मनरेगा में प्रतिवर्ष प्रति परिवार को कितने दिन का रोजगार दिया जाता है? तो कितने दिन का रोजगार दिया जाता है यहाँ पे? सौ दिन का। यहाँ पे पाँच सौ पचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ इक्यावन है, केदारनाथ में जल आपदा कब आई थी? तो केदारनाथ में जल आपदा आई थी जून 2013 को। तो पाँच सौ इक्यावन का सही आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ बावन है, विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान केंद्र की स्थापना निम्न में से किसने की थी? तो ये स्थापना की थी यहाँ पे डॉक्टर बोसी सेन ने। पाँच सौ बावन का सही आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच सौ तिरपन, उत्तराखंड के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय है? तो ऑप्शन ए है नब्बे प्रतिशत, बी है छियासी, सी है पचास और डी है यहाँ पे पैंतालीस। तो पाँच सौ तिरपन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी एटी सिक्स परसेंट यहाँ पे करेक्ट आंसर है क्वेश्चन नंबर फाइव फिफ्टी थ्री का। क्वेश्चन नंबर फाइव फिफ्टी फोर है, उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो टिहरी जल विद्युत परियोजना जो है ये उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है। तो फाइव फिफ्टी फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे option C. Question number five fifty five है, उत्तराखंड की महिलाओं का प्रसिद्ध परंपरागत आभूषण तिलहरी पहना जाता है। जो तिलहरी है ये पहना जाता है गले में। पाँच सौ पचपन का सही आंसर है option C. Question number five fifty six है, यहाँ पे निम्न में से कौन एक कुमाऊनी लेखक नहीं है? तो कुमाऊनी लेखक यहाँ पे कौन नहीं है? तो लीलाधर जगूड़ी। फाइव फिफ्टी सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव फिफ्टी सेवन, प्रसिद्ध जौलजीबी मेला निम्न में से किस जनपद में संपन्न होता है? जो जौलजीबी मेला है वो संपन्न होता है पिथौरागढ़ जिले में। पाँच सौ सत्तावन का सही आंसर है ऑप्शन ए। और क्वेश्चन नंबर पाँच सौ अट्ठावन है, सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे दे रखा है कौन सा राष्ट्रीय उद्यान किस जनपद में स्थित है। तो ऑप्शन ए है यहाँ पे कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, तो ए का यहाँ पे हो जाएगा क्योंकि कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है नैनीताल में, तो ए का है फोर। बी है नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, तो ये है चमोली में, बी का है थ्री। सी है राज राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, तो ये स्थित है यहाँ पे देहरादून में, तो सी का है टू। और डी है यहाँ पे गोविंद राष्ट्रीय उद्यान, ये स्थित है उत्तरकाशी जिले में, तो यहाँ पे है फोर थ्री टू वन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो फाइव फिफ्टी एट का राइट आंसर हो जाएगा option B four three two one right answer है क्वेश्चन नंबर पाँच सौ अट्ठावन। क्वेश्चन नंबर फाइव फिफ्टी नाइन है, सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे दे रखे हैं वन्य जीव विहार कौन से जनपद में है, तो फाइव फिफ्टी नाइन के आप ऑप्शन देख सकते हैं, इसका राइट आंसर भी है ऑप्शन बी है four three two one.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्मोड़ा में विवेकानंद कृषि उद्यान अनुसंधानशाला के संस्थापक कौन हैं? तो 560 का राइट आंसर है ऑप्शन सी, इसके संस्थापक हैं यहाँ पे बोसी सेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 561, पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष पर्यावरण दिवस मनाया जाता है 5 जून को। 561 का सही आंसर है ऑप्शन बी। दोस्तों अगर आपको JARDHARI CLASSES के कोई भी Notes लेने हैं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से आप JARDHARI CLASSES की कोई भी ई बुक डाउनलोड कर सकते हैं और कोई भी वहां से नोट आप ले सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 562 है, उत्तराखंड में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे 562 का सही आंसर है ऑप्शन बी, ऋषिकेश में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 563 है, नैनी सैनी हवाई पट्टी परियोजना निम्न में से किस जनपद में स्थित है? तो नैनी सैनी हवाई पट्टी परियोजना जो स्थित है वो है पिथौरागढ़ जिले में। 563 का सही आंसर है option B Pithoragarh. Next question है 564, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य किसके द्वारा नियुक्त होते हैं? तो 564 का राइट आंसर है ऑप्शन सी, ये नियुक्त होते हैं राज्य के राज्यपाल के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 565 है, उत्तराखंड राज्य में कितने जिले हैं जो किसी अन्य राज्य या देश से नहीं मिलते हैं? तो ये हैं कुल टोटल 4 जिले। 565 का करेक्ट आंसर है option C. Question number 566 है, कौन सी नदी केदारनाथ से रुद्रप्रयाग तक बहती है? तो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग तक बहने वाले नदी का नाम है यहाँ पे मंदाकिनी नदी। 566 का राइट आंसर है option D. Question number 567 है, उत्तराखंड में वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है। तो उत्तराखंड में वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है 1 अप्रैल से। 567 का राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Saklana revolt dot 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 में घटित हुआ था। तो सकलाना रिवोल्ट टिहरी गढ़वाल में घटित हुआ था। 568 का राइट आंसर है ऑप्शन ए। और 569 है यहाँ पर डॉट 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 ने काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना की थी। तो किसने यहाँ पे काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना की थी? तो गोविंद बल्लभ पंत जी ने काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना की थी। तो 569 का राइट आंसर है ऑप्शन सी। और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है 570, सही युग्म का चयन कीजिए। तो ऑप्शन है गंगोत्री और यमुनोत्री मंदिर कहाँ स्थित है? दोनों उत्तरकाशी में है। नानक मत्ता है उधम सिंह नगर में। झंडा मेला लगता है देहरादून में। तो यहाँ पे ऑप्शन डी है यहाँ पे करेक्ट आंसर 570 का। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।